वाराण से इस्थित ग्यानवापी परिसर का ESI सर्फी हो रहा है वहीं इस बीच सर्फी को लेकर एक अप्लिकेशन कोड में दायर की गई थी जिसका जवाब दाफिल कर दिया गया है वहीं इस मामले में अगली सुनवाई के लिए 22 सगस्त की तारीक तैंकी गई है इसको लेकर वकीरों नहीं जानकारी भी है जाने उन्होंने क्या कहा आज जो मुस्लिम पक्ष ने अप्लिकेशन देती कि ESI सर्फी का कॉस जमा किया जाए उस अप्लिकेशन का हमने जवाब दे दिया है यह बात यहां से लेकर सुप्रीम कोड तक फाइनली डिसाइड हो चुकी है ESI की कारवाई आगे बढ़ लई है इसलिए यह एप्लिकेशन आफ्टर थॉट है मिस्प्लेस्ट है और यह मांग हाई कोड भी रिजेट कर चुका हाई कोड में भी बात उठाई थी हाई कोड में उसमें कोई आदेश निपारित किया सुप्रीम कोड में भी इसको कोई बहस कुछ नहीं हुआ जो एक दूसरे को कापी वगरा प्रवाइड करा दी गई जिसको आप जितन फाइल करना वो फाइल कर दे सबके निस्तारण के लिए 22 तरिक लगाया आपको बता दे कि एसाई पत्थरों से लेकर जमीन तक दीवार से लेकर नीव तक अत्याधुनिक मशीनों से पड़ताल कर रही है सर्वी के अंतिम दिन तक अलग-अलग हिस्सों की फोटोग्रफी विडियोग्रफी का कारिक जारी रहेगा जुसके बाद कोट में सील बंद रिपोर्ट पेश की जाएगी जुस 24